व्लाव यूटूब चनल आप सभी का स्वागत तो दीखिए वीवर से यह जो है सिंपल सा प्लान कंसिस करता है और इसमें आपको इस तरह से दिख रहा है अगर आपको इसका स्क्रिंशॉट चाहिए तो आप ले सकते हैं बहुत ही बहुत यह बहुतर इन डिजाइन बनाए ग कि 28 इंटू 34 अलग रहेगा और 34 इंटू 28 अलग रहेगा तो इसका है 34 इंटू 28 का एक प्लान इस तरह का सिंपल सा प्लान है आप सभी से रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब कर देजिए औसम होस्प्लान आइन कंस्ट्रक्शन को तागि आने वाले समय में आपको है और यहां पर स्टेट के साथ अगर आप चाहें तो इसका एक स्क्रीन शॉट भी ले सकते हैं डेफिनेंट आप लोगों को हेल्फुल रहेगा तो यहां से एंटर होए और इसमें आपको कॉलम साइज बता देंगे कॉलम पोजिशन और उसके साथ ही कितना खर्चा आ सकता है वो भी आपको बता देंगे तो इसा है पार्किंग एरिया 13 फिट 6 इंज को पार्किंग एरिया इसा जो है 13 फिट आइसा जो है पडंटार का साइज जो है 6 fit में बना है 3 fit 3 fit इग फिर यहां एंटर ओगा है हाल हौल का साइज जो है 10 थीं बई 14 छे का हाल और इसके लिए windows यहां पर एक window लिया गए इधर एक window चाहे तो एक window single window भी लिसकते हैं और इधर टीवी रखने के लिए जगा यहां पर सेटिंग पोजिशन आ जाएगा फिर यहां से जो है आप कामेंट आटेंड बाद रहेगा तीन छेवाई साथ फिटके कामेंट आटेंड बाद फिर यहां एंटर होगा है एंटर होते ही यहां जो है आपको किचन कम डाइनिंग एरिया इधर स्टूरेज के लिए जगा रहेगा इधर यहां पर आपको डाइनिंग एरिया मिल जाएगा फिर नेक्स्ट यहां से एंटर होते हैं बेडरूम में तो इस इस एरिया में जो है सिंगल बेडरूम का बना हुआ है नवगए 11 फिट का बना हुआ है एंड कॉलम पोजिश कॉल मिलाकर 11 कॉलम है और यहां पर तो आप कॉलम नहीं लेख सकते हैं तो इस तरह का एक सिंबल सा ब्लाइन डिजाइन बनाएं गया है इंजिनियर के जारा कैसे लगा वीडियो और इसे कंस्ट करने में कितना खर्चा सकते हैं तो देखिए करीब आपको आट लाखा अब अब यूज़ना करें 12 mm का कम से कम 12 mm को और 16 mm को इस्तमाल करना चाहिए यह बीच में जो रहता है 16 mm का चार यूज़ कर सकते हैं तो यह सिंपल से अप्लाइन डिजाइन बनाए रहा है और आप अपने राई बता जिए कैसा लेगा वीडियो जरुबताएगा और बहुत बहुत शुक्रिया आप अपने कीमती समय देखें सुरियो को देखें है इसी तरह से लाइक शेर और सब्सक्राइब भी करते जाएगा और वह काफी हल्फुल भी हो सकता है थेंक यू थायो ग्रेट डेग गूड लग यह किचन कम डाइनिंग गेरिया